स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। TGT art के लिए महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट की जो सीरीज हमारी संस्था द्वारा चलाई जा रही है, उसकी आज तीसरी क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, आज हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर जो है डिस्कशन करने वाले हैं फ्रेंड। तो सभी जल्दी जल्दी साथी सभी साथी जुड़ जाएंगे और वीडियो को शेयर कर देंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर जो है फ्रेंड वह है कि the Pahari miniature, the Pahari miniature painting के लेखक हैं, ठीक है, एक कृति है, बहुत ही प्रसिद्ध कृति है फ्रेंड। यहाँ से जो है इसमें जो है ये बेटे जिनका ज़्यादा रहता है कि जो कृति और कलाकार चित्रकार जो होते हैं वहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन आपका है कि द पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक हैं आनंद कुमार स्वामी, काल खंड खंडालवाला, हेनरी मूरे या स्टेला क्रेमिस। बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। जल्दी जल्दी सभी साथी स्वयं जुड़ेंगे और वीडियो को सभी साथियों तक शेयर करेंगे। जो भी साथी आगामी TGT art के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी साथियों के लिए क्लास बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से निश्चित तौर से उनको परीक्षा में क्वेश्चन मिलने की पूरी संभावना है फ्रेंड। तो आप लोग स्वयं जुड़ेगा और वीडियो को सभी साथियों तक शेयर करेगा और जो भी साथी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, जिससे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ईजिली दिखाई दे। और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेंगे, जिससे आपको सारी निःशुल्क और नोट संबंधित सारी जानकारी वहाँ से आपको ईजिली मिल जाएगी। तो बात करेंगे फ्रेंड इस क्वेश्चन की, द पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के जो लेखक हैं वह हैं कार्ल खंडावाला। जी हाँ friend, Karl Khandawala is the right answer. विकल्प नंबर दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है और जिन्होंने भी विकल्प नंबर दूसरा कमेंट किया उन सारे साथियों का जवाब बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे फ्रेंड, अजंता की गुफाएं बेहद इंपॉर्टेंट है। पिछले क्लास में भी हम लोगों ने अजंता की गुफाओं से रिलेटेड क्वेश्चन को डिस्कस किया था। पुनः इस क्वेश्चन में, इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि अजंता की गुफाओं की अनुकृतियों को किसने तैयार किया था। वीर वीरेश्वर सेन, ललित मोहन सेन, असित कुमार हलदार या सुधीर रंजन खास्तगीर। नाम देखिए बड़े यूनिक है फ्रेंड, ध्यान से आप लोग पढ़िएगा, आंसर कमेंट कर बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। जल्दी से सभी साथी आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन के लिए सही विकल्प क्या होंगे। जी हाँ, अजंता की गुफाओं की अनाकृतियों को किसने तैयार किया था। तो जब अजंता की गुफाओं की अनुकृतियों की बारे बारे में बात होती है तो एक ही नाम हम लोग जानते हैं जो काफ़ी प्रसिद्ध है, काफ़ी प्रमुख है, वह है असित कुमार हलदवार जी का, जिन्होंने क्या है इसकी अनुकृतियों को तैयार किया था। इसलिए विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। जी हाँ, ये एक आधुनिक काल के श्रेष्ठ जो है हमारे चित्रकार थे जिन्होंने इस कृति को जो है तैयार किया था। कभी कभी इनके जन्म के बारे में पूछ लिया था, तो इनका जन्म जो है वह पश्चिम बंगाल के कोलकाता में 1890 को हुआ था। एक एडिशनल जानकारी आप लोग जानते रहिएगा। तो विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश गुदा हुआ प्राप्त है। इसको मैं लगाऊंगा फ्रेंड we आई वाला क्वेश्चन हमारा। वी आई वाला क्वेश्चन हमारे जो क्वेश्चन है फ्रेंड वो 90% चांसेस है परीक्षा में आने के लिए। इसलिए इन क्वेश्चन को अगर आपको पता है फ्रेंड तो आंसर कमेंट करेंगे, यदि नहीं पता है तो पेन और पेपर लेकर इसको नोट जरूर करिएगा। सांची स्तूप पर किस लिपि का संदेश गुदा हुआ है? देवनागरी लिपि का, कालीक्षर लिपि का, ब्राह्मी लिपि का, खरोष्ठी लिपि का। आंसर कमेंट करके बताएंगे फ्रेंड, ये वेरी इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है क्योंकि यह निश्चित तौर से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश गुदा हुआ है? जी हाँ, आप सभी लोग जानते हैं कि भोपाल से छियालीस किलोमीटर की दूरी पर यह सांची का स्तूप स्थित है। जी हाँ, मध्य प्रदेश के भोपाल में। तो बताइएगा, और काफ़ी प्रसिद्ध यह स्तूप है जो है, जहाँ जिसमें जो है फ्रेंड आपके ब्राह्मी लिपि में संदेश गुजारे गए, मतलब जो भी संदेश इसमें उत्तीर्ण किया गए हैं इस स्तूप में, वह आपके ब्राह्मी में लिखित किए गए। जी हाँ, इसलिए विकल्प नंबर तीसरा इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि दिल्ली में स्थित, जी हाँ फ्रेंड, दिल्ली में स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की थी? Ram Kumar, N S Shivendra, K S Kulkarni, Satish Kumar Gujral. जी हाँ बताइए फ्रेंड, दिल्ली में स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की थी? आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। त्रिवेणी कला संगम एक संस्था है जिसकी स्थापक के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। जी हाँ बिल्कुल आंसर आने का प्रारंभ हो चुके हैं। जी हाँ, K S Kulkarni the right answer. विकल्प नंबर इस तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है, K S Kulkarni the right answer. Next question friend, निम्नलिखित में से, जी हाँ, निम्नलिखित में से किस अजंता की गुफा, किस अजंता की गुफा में मरती राजकुमारी का चित्र चित्रित है? जी हाँ फ्रेंड, किस नंबर की गुफा में मरती राजकुमारी का चित्र चित्रित है? आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जल्दी से बताएंगे कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जी हाँ फ्रेंड, एक क्वेश्चन आप लोग आंसर दीजिएगा जरा सा कमेंट सेक्शन में कि अजंता की गुफाओं में कुल गुफाओं की संख्या कितनी है। पिछले क्लास में मैंने बताया था इसको, आप सभी लोग यदि सुना होगा तो आंसर कमेंट बताइए कुल गुफाओं की संख्या कितनी है। जी हाँ, ये भी आंसर आप लोग कमेंट करते हैं, कुल गुफाओं की संख्या कितनी है। चलिए जी हाँ, बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल उनतीस गुफाएं हैं, कुल उनतीस गुफाओं की संख्या है। अजंता में कुल गुफाएं उनतीस हैं, जिसमें जो रा, मरती राजकुमारी का जो चित्र है वह आपके गुफा नंबर सोलह में चित्रित है। जी हाँ फ्रेंड, गुफा नंबर सोलह में वह चित्र आपका चित्रित है, इसलिए विकल्प नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नान मग्न युवतियों का चित्रकार कौन है? स्नान मग्न एक हमारी चित्राकृति है, इसके चित्रकार के रूप में किसका नाम प्रमुख है? मोनी का, मिले का, सेंजा का या रैफले का? आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। स्नान मग्न युवतियों के चित्रकार के रूप में कौन से चित्रकार प्रमुख हैं? आंसर कमेंट करके बताएंगे कौन से चित्रकार प्रमुख हैं। जी हाँ फ्रेंड, यह जो चित्र है इसके चित्रकार के रूप में जो प्रसिद्ध हैं उनका नाम है फ्रांसिस। जी हाँ, पूरा नाम फ्रांस क्या है? फ्रांसिस पॉल सेजा। ठीक है फ्रेंड, फ्रांसिस पॉल सेजा, तो सेजा इनका शॉर्ट फॉर्म है। और जिन्होंने क्या है, जिन्होंने इस चित्रकार को चित्रित किया था और इसके लिए बहुत प्रमुख हुए थे। जी हाँ बिल्कुल, विकल्प नंबर डी सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। और इनके कुछ और चित्र थे जैसे फ्रेंड शैडो नाइरो और उसके बाद इन द रेड वेस्ट, कुछ और इनकी प्रसिद्ध चित्राकृतियाँ थी जहाँ के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इनको भी आप नोट करते लीजिएगा। जी हाँ, एक बार पुनः सुनिए, shadow nitro, shadow Niro, boy in the red, boy in the red vest, ये दो तीन की और चित्रकारियाँ थी जो प्रमुख है जहाँ से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो विकल्प नंबर तीसरा इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे देवी प्रसाद राय चौधरी, देवी प्रसाद राय चौधरी एक भारतीय मूर्तिकार, चित्रकार एवं के संस्थापक के सदस्य रहे। या फ्रेंड डैश के संस्थापक सदस्य रहे हैं। तो इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण संस्थाएं भी स्थापित की थी और एक भारतीय मूर्तिकार भी थे और एक चित्रकार भी थे। तो किस संस्था की इन्होंने स्थापना की थी, किसके संस्थापक सदस्य रहे थे ये, उसी के बारे में तो पूछा जा रहा है। विकल्प हमारे देख लेते हैं। पहला है कलकत्ता समूह की, दूसरा है ललित कला अकादमी की, तीसरा है कला भवन शांति निकेतन और चौथा है national gallery of modern art. Answer comment करके बताएंगे फ्रेंड इस क्वेश्चन की सही जवाब क्या होगा। जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। जी हाँ, देवी प्रसाद राय चौधरी का जो नाम प्रमुख है फ्रेंड, उन्होंने ललित कला अकादमी नामक संस्था के संस्थापक सदस्य के रूप में थे। जी हाँ, जिसको, जिसको उन्नीस सौ अट्ठावन में, ये टर्म याद रखिएगा फ्रेंड, 1958 में भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। फ्रेंड, पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में। ये थोड़ा सा गेट लिख लीजिएगा, उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। विकल्प नंबर बी इसका क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे, क्षितिज मजमूदार तकनीकी, क्षितिज मजमूदार किस तकनीकी के सिद्ध हल्प थे? किस तकनीकी के सिद्ध हल्प थे? तैल, जल, वाश या टेम्परा। मतलब किस प्रकार के आ, मतलब पदार्थों के प्रयोग से ये चित्र का चित्रण का कार्य करते थे। क्षितिज प्रसाद मजमूदार, क्षितेंद्र प्रसाद मजमूदार। आंसर कमेंट में बताएंगे फ्रेंड, क्षितेंद्र नाथ मजमूदार, सॉरी क्षितेंद्र नाथ मजमूदार किस प्रकार के आर्ट के लिए प्रमुख थे? क्या वह तेल, तेल से चित्र बनाते थे, क्या वह जल से, क्या वाश से या टेम्परा से? आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करके बताएंगे सभी साथी इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। क्षितिजनाथ, क्षितेंद्रनाथ मजमूदार, जी हाँ, क्षितेंद्रनाथ मजमूदार ये जो वैष्णव संप्रदाय से संबंधित चित्र का चित्रण करने के लिए प्रमुख थे और जो वाश नामक तकनीकी से तो तकनीकी इनको सिद्ध हल्प थे, इसमें इनको जो है सिद्धि प्राप्त थी और इस तकनीकी का प्रयोग करके ये चित्र का चित्रण करते थे। विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट, के एस कुलकर्णी का जन्म बेलगांव कर्नाटक में हुआ, जो संबंधित थे J J school of art Mumbai, Kashi Hindu विश्वविद्यालय Varanasi, college of art and front craft Lucknow या जिसे हम कला एवं शिल्प महाविद्यालय भी कहते हैं, और नंबर फोर्थ है भारत कला परिषद कर्नाटक। जी हाँ, अभी हम लोगों ने के के कुलकर्णी से रिलेटेड प्रश्न को हल किया है, इनसे एडिशनल जानकारी भी मैंने आपको दिया था वहाँ से। अगर जिन साथियों ने उसको ध्यान से सुना होगा वो इसका आंसर बिल्कुल सही कमेंट करेंगे। बताएंगे फ्रेंड, के एस कुलकर्णी का जन्म बेलगांव कर्नाटक में हुआ था, जो किस विश्वविद्यालय से संबंधित, मतलब उन्होंने कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी, उस संस्थान का नाम हमको बताना है। आंसर कमेंट करके बताएंगे उस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जी हाँ, आप सभी लोग उस संस्थान से परिचित होंगे। वह संस्थान देश का एक प्रतिष्ठित संस्थान है, जहाँ जाना हर कला प्रशिक्षु का सपना होता है। वहाँ से वो जुड़कर विश्व देश विदेश में ख्याति प्राप्त कर सकता है। जी हाँ, उस संस्था का नाम है काशी हिंदू विश्वविद्यालय बी एच यू बनारस। जी हाँ, काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, जहाँ से संबंधित है के एस कुलकर्णी और यह देश का प्रतिष्ठित संस्थान है। विकल्प नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ेंगे फ्रेंड, मोहनजोदारो। जी हाँ, ये क्वेश्चन हम लोग रिपीटेड हम लोग हाँ हम लोग पढ़ चुके हैं इसको। मोहनजोदारो से प्राप्त नृत्यांगना की मूर्ति की लंबाई क्या है? जी हाँ, थोड़ा सा चेंज है इसमें। हम लोग उसमें मूर्ति का मतलब पूछा था किसकी मूर्ति मिली थी, तो यहाँ पूछा है उसकी लंबाई कितनी थी। तो दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, आठ दशमलव दो सेंटीमीटर, बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर या नौ दशमलव तीन सेंटीमीटर। जो भी साथी TGT art के हस्तलिखित एनसीईआरटी बेस्ड नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं वह हमारी संस्था पे, हमारी संस्था के टेलीग्राम ऐप से जुड़कर वहाँ से जो है आप उसके बारे में डिटेल जानकारी आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही साथ कॉल कर कर आप नोट संबंधित सारी जानकारी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन नोट आपके पास, आपके घर तक पूरा जो है आपको पोस्ट करवा दिया जाएगा, वहाँ से आप इजीली प्राप्त करके अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। फ्रेंड, ये जो नोट्स होंगे आपके पूरी प्रीवियस ईयर और साथ ही साथ जो भी प्रश्नों का सीरीज है, जहाँ जहाँ से प्रश्न उठाए हैं और विभिन्न सारी पुस्तकों का संग्रहित करके नोट्स तैयार किया गया फ्रेंड। तो जो भी साथी TGT कला का, कला की तैयारी कर रहे हैं वो एक बार निश्चित तौर से नोट्स ऑर्डर करें और नोट्स को पढ़ें और उसके बाद अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाएं। तो फ्रेंड, पूछा जा रहा है मोहनजोदारो से प्राप्त नृत्यांगना की मूर्ति की लंबाई क्या थी। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है फ्रेंड वह है विकल्प नंबर फर्स्ट, दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर की नृत्यांगना की मूर्ति प्राप्त हुई थी, इसलिए विकल्प नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे, मधुबनी चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता था? मधुबनी चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता था? रासायनिक रंग, प्राकृतिक रंग, जल रंग या इंद्रधनुष रंग। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग आंसर कमेंट करके बताएंगे कि मधुबनी जो चित्र है वह कहाँ के लिए प्रसिद्ध है। मधुबनी जो चित्र है वह कहाँ के प्रसिद्ध है, इसको जीआई टैग भी मिला हुआ है। इसे आंसर कमेंट करके बताएंगे फ्रेंड कि मधुबनी जो है वह किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, किसके लिए इसको जीआई टैग मिला हुआ है। मधुबनी पेंटिंग एक प्रसिद्ध जीआई टैग है इसका, तो बताएंगे किस क्षेत्र के लिए जीआई टैग इसको दिया गया है और किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है इसमें, रासायनिक, प्राकृतिक, जल या इंद्रधनुष। आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जी हाँ, चलिए बहुत बढ़िया, आंसर आने प्रारंभ हो चुके हैं। विकल्प number B is the right answer. प्राकृतिक रंगों के प्रयोग से जो है ये चित्र चित्रित किया जाता है, जो बिहार क्षेत्र के लिए जीआई टैग दिया गया है। बिहार क्षेत्र के लिए जीआई टैग मिला है मधुबनी पेंटिंग को। विकल्प नंबर दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, एलोरा की गुफाएं किसने बनाई थी? यह बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड, खास तौर से TGT art के लिए भी संदर्भ से और जीएस के भी सेक्शन से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड कि एलोरा की गुफाएं किसने बनवाई थी? पल्लव, चालुक्य, सातवाहन, राष्ट्रकुल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन, आप सभी लोगों ने इसको ईजिली पढ़ा होगा, काफ़ी बार पढ़ा होगा, काफ़ी बार परीक्षा में रिपीट हुआ क्वेश्चन है, इसलिए सभी लोग इसका आंसर जल्दी से कमेंट करके। जी हाँ बिल्कुल, राष्ट्रकुल is the right answer. राष्ट्रकुलों ने ही इसका निर्माण करवाया था। एलोरा की गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकुलों ने करवाया था, जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है और इसको यूनेस्को द्वारा एक विश्व धरोहर स्थल में भी घोषित किया गया, इसलिए इतना प्रमुख हो जाता है हमारे लिए, क्योंकि ये क्या है कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ठीक, तो ये इसका बिल्कुल सही जवाब है, विकल्प number four is the right answer. Next question की तरफ बढ़ेंगे फ्रेंड। अपभ्रंश शैली, अपभ्रंश शैली के चित्र, अपभ्रंश शैली के चित्र इनमें से किस पोथियों से प्राप्त होती हैं? गीत गोविंद से, नाट्यशास्त्र से, षडंग से या चित्रसूत्र से? आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। अपभ्रंश शैली के चित्र इनमें से किस पोथियों से प्राप्त होते हैं?
जल्दी से बताएंगे। गीत गोविंद, नाट्यशास्त्र, खड़ंग या चित्रसूत्र? तो फ्रेंड अपभ्रंश शैली के जो चित्र होते हैं वह गीत गोविंद, जी हाँ वही गीत गोविंद जिसको जयदेव ने लिखा है। जी हाँ, जयदेव द्वारा रचित जो गीत गोविंद है उसमें अपभ्रंश शैली के चित्रों की पोथियों का पोथियों से प्राप्त होती हैं, इसलिए विकल्प नंबर पहला इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा friend, a brush with life, a brush with life किसकी आत्मकथा है? वीपी सिंह की, सतीश गुजराल की, टी वैकुंठम की या जोगेन चौधरी की? आंसर कमेंट कर बताएंगे कि a brush a brush with life मतलब कला प्रेमी थे, कला प्रेमी चित्रकार थे जिनका जिनकी कृति है अ ब्रश विथ लाइफ, उसको किसने, ये किसकी आत्मकथा है? जी हाँ, ऑटोबायोग्राफी है। बीपी सिंह की है या सतीश गुजराल की या टी वैकुंठम की है या जोगेन चौधरी की है? आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन के सही जवाब क्या है। जी हाँ फ्रेंड, यह एक प्रसिद्ध चित्रकार थे सतीश गुजराल, जिन्होंने जिनकी यह कृति है अ ब्रश विथ लाइफ। जी हाँ, अ ब्रश विथ लाइफ जो प्रसिद्ध कृति है वह है सतीश कुमार गुजराल की। विकल्प नंबर दूसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। और इन्हें फ्रेंड इन्हें तीन बार राष्ट्रीय कलाकार, राष्ट्रीय पुरस्कार जो है प्राप्त हो चुका है इनकी रचनाओं के लिए। जी हाँ, इनकी रचनाओं के लिए इनको राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। साथ ही साथ इन्हें मैक्सिको का प्रसिद्ध अवार्ड लियोनार्डो, जी हाँ, लियोनार्डो द विंची से भी प्राप्त हो चुका है। जी हाँ, इनके ही छोटे भाई थे इंद्र कुमार गुजराल जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे। इसलिए फ्रेंड इनका नाम बहुत ही प्रमुख हो जाता है क्योंकि इन्हीं के भाई थे इंद्र कुमार गुजराल जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। जी हाँ, पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं और इनको विभिन्न सम्मानों से सम्मानित किया गया था, इसलिए इनका नाम बहुत प्रमुख है, इनका रचनाएं बहुत प्रमुख है, इनकी कृतियाँ बहुत प्रमुख है। इसलिए विकल्प नंबर बीस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। याद रखेंगे, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे सत्यजीत रे की फिल्म, सत्यजीत रे जो कि एक प्रसिद्ध डायरेक्टर हैं, आप सभी लोग इनका नाम जानते होंगे कि ये सत्यजीत रे का नाम हिंदी सिनेमा में बहुत ही प्रमुख है। सत्यजीत रे की फिल्म द इनर आई संबंधित है यामिनी राय से, रविन्द्रनाथ टैगोर से, नंदलाल बोस से या विनोद बिहारी मुखर्जी से। जी हाँ, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है कि इनका जो संबंध है द इनर आई का संबंध विनोद बिहारी मुखर्जी से। विकल्प नंबर चौथा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। विकल्प number fourth is the right answer. Next question की तरफ पढ़ेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन हमारा है हाशिया बनाकर, जी हाँ, हाशिया बनाकर, हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का प्रभाव है? राजपूत शैली का, फारसी शैली का, जैन शैली का, इनमें से कोई नहीं। मतलब हाशिया बनाकर फ्रेंड चित्रण का कार्य करना किस शैली का उदाहरण है? आंसर कमेंट करके बताएंगे। हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का किस शैली का प्रभाव उसमें जो है देखने को मिलता है। जी हाँ, चलिए आंसर कमेंट करना शुरू कर दीजिए फटाफट कि हाशिया बनाकर जो चित्रण किस शैली का प्रभाव होता था, तो ये फारसी शैली का प्रभाव होता था फ्रेंड। विकल्प नंबर दूसरा इसका जवाब बिल्कुल सही है कि हाशिया बनाकर जो चित्रण करना यह फारसी शैली का एक प्रसिद्ध वो था मतलब रूपरेखा थी जो उसको मतलब करके जो है वो चित्रण का कार्य किया जाता था। विकल्प नंबर दूसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। जिन साथियों ने ऑप्शन नंबर टू कमेंट किया उन सारे साथियों के जवाब बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका है। कौन सी पत्रिका ललित कला अकादमी नई दिल्ली से प्रकाशित होती है फ्रेंड? राष्ट्रीय राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली से कौन सी पत्रिका प्रकाशित होती है? आंसर कमेंट करना आपको। समकालीन कला, कला दीर्घा, कला त्रैमासिक या कला वार्ता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको मैं रखूंगा वी आई वाला क्वेश्चन। इसके चांसेज हैं नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट परीक्षा में पूछे जाना वाला प्रश्न है कि ललित कला अकादमी नई दिल्ली से कौन सी पत्रिका प्रकाशित होती है। आंसर कमेंट करके बताएंगे फ्रेंड इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जी हाँ, बहुत बढ़िया, आने जवाब आने शुरू हो गए हैं। समकालीन कला के रूप में जो है पत्रिका जो है प्रकाशित की जाती है जिसका नाम है समकालीन कला। विकल्प नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है और काफ़ी सारे साथियों ने बिल्कुल सही आंसर कमेंट किया इस क्वेश्चन के लिए। विकल्प number first is the right answer. Next question है, कला कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों में बने इंस्टॉलेशन के लिए इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध था? अतुल डोडिया, विवान सुंदरम, सुबोध गुप्ता, चिंतन उपाध्याय। जी हाँ, कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों से बने इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है? फ्रेंड, प्रश्नों को एक बार दो बार ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद विकल्प देखकर अपने आंसर कमेंट करिए। फ्रेंड, जल्दबाजी में अक्सर प्रश्न हम लोग गलत कर देते हैं, इसलिए जितने भी प्रश्न आपको थोड़ा सा अगर कंफ्यूज करते हैं तो उसको दो बार पढ़िएगा, आराम से सोचिएगा। जरूर आप अगर इसको अगर आपने पढ़ा है तो उसके आंसर आप सही कमेंट करेंगे। अगर आप जल्दबाजी में आंसर कमेंट करते हैं या आंसर आप टिक करते हैं, परीक्षा हॉल में टिक करते हैं, तो निश्चित तौर से आपके जवाब गलत होते हैं। इसलिए धैर्य रखिएगा, थोड़ा सा धैर्य का परिचय देंगे तो निश्चित तौर पर आपके जवाब बिल्कुल सही होने वाले हैं। तो अतुल डोडिया, विवान सुंदरम, सुबोध गुप्ता या चिंतन उपाध्याय। जी हाँ, आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। चलिए आंसर नंबर जो है विकल्प हमारा तीसरा है वो बिल्कुल सही जवाब है इस क्वेश्चन के लिए कि सुबोध कुमार गुप्ता जो है अपने इस अपने इस प्रभाव के कारण जो है प्रसिद्ध थे, अपने इस कार्य के लिए प्रसिद्ध थे। विकल्प नंबर तीसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, कौन सा कौन सा रंग द्वितीयक रंग समूह का नहीं है? जी हाँ, ये थोड़ा सा कह सकते हैं बिल्कुल लो लेवल का क्वेश्चन है। जो भी साथी अभी तैयारी प्रिपरेशन प्रारंभ किए होंगे उन लोगों ने भी इस क्वेश्चन को निश्चित तौर से पढ़ा होगा और सभी साथियों के जवाब मैं आशा करता हूँ कि बिल्कुल सही होंगे इस क्वेश्चन के लिए। बैगनी है, नारंगी है, पीला है या हरा है? जी हाँ, द्वितीयक रंग समूह में नहीं है। आप लोग आंसर कमेंट कर बताएंगे फ्रेंड कि द्वितीयक रंग के कौन सा संबंधित नहीं है। जैसे आपको पता होगा कि लाल नीला, ठीक है, लाल नीला पीला ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते आते हैं, जबकि लाल नीला पीला जो है वह हमारा प्राथमिक रंग। जैसे यहाँ पीला दिख गया तो पीला ही हमारा जवाब सही हो जाए, क्योंकि लाल नीला और पीला सॉरी प्राथमिक लिख दिए इसको, ये प्राथमिक नहीं है, ये पीला है हमारा, ये प्राथमिक रंग है हमारे, ये प्राथमिक रंग है तो मतलब कह रहा है द्वितीयक रंग नहीं है, तो ये जब प्राथमिक है तो द्वितीयक तो होगा नहीं, तो मतलब बैगनी, नारंगी और हरा ये दोनों द्वितीयक रंग है, जबकि जो नहीं है वह पीला है, पीला प्राथमिक रंग है, इसलिए हमारा विकल्प जो है विकल्प नंबर तीसरा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। प्राथमिक रंग से भी काफ़ी बार परीक्षा में प्रश्न पूछेंगे, तो तीन प्राथमिक रंग है फ्रेंड, इनको प्राथमिक रंग प्रारंभिक रंग भी कहते हैं, वह लाल, नीला, पीला, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा कृष्णा नदी के किनारे स्थित है? सित्तनवासल, अजंता, एलिफेंटा या बादामी? आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। निम्न में से कौन सी गुफा कृष्णा नदी के किनारे स्थित है? सित्तनवासल, अजंता, एलिफेंटा या बादामी? जी हाँ फ्रेंड, आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। सित्तनवाला, अजंता, एलिफेंटा या बादामी? चलिए फटाफट आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। जी हाँ बिल्कुल आंसर आने प्रारंभ हो चुके हैं, जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करके बताइएगा। जी हाँ, सित्तनवाला जो में है वहाँ पे कृष्णा नदी के तट पर एक गुफा प्रसिद्ध है। सित्तनवाला जो गुफा है वो कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। विकल्प नंबर पहला इस जवाब बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे, ऑयल, ऑयल कलर बाइंड, जी हाँ ऑयल कलर बाइंडर की तरह प्रयोग किया जाता है। एलरिक बाइंडर, लिसिड बाइंडर, टर्पिनाइंड बाय ऑयल या फेविकोल। जी हाँ, ये आर्ट की सामग्री से रिलेटेड क्वेश्चन है, बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। तो आयर कलर जो बाइंडर होता है उसकी तरह लिस्मिड ऑयल प्रयोग किया जाता है। विकल्प नंबर दूसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। लिस्मिड ऑयल जो है वह ऑयल कलर बाइंडर की तरह प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार विजय की गुफा, मार विजय की गुफा अजंता की किस गुफा में है फ्रेंड? मार विजय की जो गुफा की मूर्ति है, सॉरी मार विजय की जो मूर्ति है वह अजंता की किस नंबर की गुफा में है? गुफा संख्या दो में, गुफा संख्या एक में, गुफा संख्या सत्तर में और गुफा संख्या छब्बीस में। तो आपको याद रखना है कि टोटल सी बी मतलब total cave, total number of cave जो हैं वह ट्वेंटी नाइन है, जिसमें मार विजय की जो मूर्ति है वह गुफा संख्या छब्बीस में स्थित है, गुफा संख्या छब्बीस में स्थित है। विकल्प नंबर चौथा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, एस रामचंद्रन, जी हाँ एस रामचंद्रन की चित्र श्रृंखला है बाउल डांस, बिजुका, ययाति या उमर खयाम। बताइए फ्रेंड, एस चंद्रन की चित्र श्रृंखला है। एस चंद्रन की जो चित्र श्रृंखला है फ्रेंड वह ययाति के नाम से प्रमुख है। विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है, ययाति के नाम से प्रमुख है। पंचमढ़ी की गुफाएं प्रसिद्ध हैं, पंचमढ़ी की गुफाएं प्रसिद्ध हैं राम के लिए, शिव के लिए, बुद्ध के लिए, पांडव के लिए। तो पंचमढ़ी फ्रेंड एक हिल स्टेशन है आपका, जो आपका मध्य प्रदेश में स्थित है और यहाँ पर कुछ गुफाएं भी हैं जो किस भगवान की उपासक से जुड़ी हुई हैं, किस भगवान का चित्र यहाँ पर चित्रित है। तो विकल्प नंबर जो डी है बिल्कुल सही है, पांडवों के चित्र यहाँ पर चित्रित हैं पंचमढ़ी की गुफाओं में। विकल्प नंबर चौथा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस गुफा में कैलाश मंदिर स्थित है? जी हाँ, अजंता की एलोरा की गुफाओं की बात हो रही है। किस गुफा में कैलाश मंदिर स्थित है? एलोरा की गुफा नंबर चौबीस चौदह में, एलोरा गुफा नंबर बारह में, एलोरा गुफा नंबर सोलह में, एलोरा गुफा नंबर तेरह में। आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड कि एलोरा की जो गुफा नंबर सोलह उसमें कैलाश मंदिर है। ये क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे आप कि जो कैलाश मंदिर है एलोरा की गुफा नंबर सोलह में स्थित है, इसलिए विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए डच ड्राफ्टमैन कलाकार एवं प्रिंट मेकर की कृति तीन गायक जिसे चित्रित किया है राफेल ने, विस्टन वॉन गॉग ने, रेम्ब्रा ने या डॉली ने। जी हाँ, इस क्वेश्चन के लिए आंसर कमेंट करके बताएंगे फ्रेंड कि एक डच ड्राफ्टमैन है, ठीक है, कलाकार या प्रिंट के मेकर है, प्रसिद्ध उनकी कृति है तीन गायक, जिसमें किस प्रकार का चित्रित किया गया है। तो इन्होंने जो जिसमें चित्र चित्रित किया है वह है रेम्ब्रा, ठीक है फ्रेंड, रेम्बा, रेम्ब्रा यह चित्र प्रकार, इस प्रकार के चित्र को उन्होंने चित्रित किया है। विकल्प नंबर तीसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शकुंतला किसका प्रसिद्ध उदाहरण है? ठीक है, शकुंतला किस कलाकार का प्रसिद्ध चित्र है? ए एस कुलकर्णी का, राजा रवि वर्मा का, विकास भट्टा भट्टाचार्य भट्टाचार्य होता है और कृष्णा खन्ना का। आंसर कमेंट बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है कि शकुंतला किस प्रसिद्ध चित्रकार के का कला है, चित्रकार का चित्र है। तो एक ही नाम प्रसिद्ध है भारत में, बहुत ही प्रमुख चित्रकार हैं। जी हाँ, उनका नाम भी आप लोगों ने देख लिया है और विकल्प नंबर बी ही सही है। राजा रवि वर्मा की एक प्रसिद्ध कृति है, प्रसिद्ध चित्र है शकुंतला का। जी हाँ, विकल्प नंबर दूसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड आर्टिस्ट के रूप में कौन प्रसिद्ध है? सैंड आर्टिस्ट के रूप में कौन प्रसिद्ध है? यह वर्तमान का भी रिलेटेड क्वेश्चन है। जे एम एस मणि, सुदर्शन पटनायक, दिलीप तामुली या ठुकराल एंड टागरा। जी हाँ, सैंड आर्टिस्ट के रूप में कौन प्रसिद्ध है? आप सभी लोग जानते हैं कि सैंड आर्टिस्ट के लिए भारत में एक ही व्यक्ति प्रसिद्ध है जिसको 2014 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। वे रेत पर कलाकृतियाँ बनाते हैं, इसलिए वह भारत के सबसे प्रमुख सैंड आर्टिस्ट हैं। आपने हर विशेष दिनों पे आप उनकी आकृति को देखते हैं, विशेष घटनाओं पे आप उनकी सैंड आकृतियाँ मतलब सैंड जो आर्टिस्ट के रूप में वो उनकी सैंड कृतियों को आप देखते हैं, रेत पर चित्र बनाकर लोगों को संदेश देते हैं, जिनको 2014 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री दिया गया। सुदर्शन पटनायक उनका नाम है और आप सभी लोग काफ़ी सारे साथी उनके नाम से परिचित होंगे, इसलिए विकल्प नंबर दूसरा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन मूर्तिकार हैं? एस जी श्रीखंडे, दिलीप दास गुप्ता, सरोज गोगीपाल या मदन लाल सागर। आंसर कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। इनमें से कौन मूर्तिकार हैं? तो देखिए भैया, इनमें से जो मूर्तिकार हैं वह है हमारे एस जी श्रीखंडे, बाकी सारे चित्रकार हैं। विकल्प नंबर पहला ही इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड अपने सीरीज के अंतिम क्वेश्चन की तरफ। The government school of art Calcutta की स्थापना किस वर्ष की गई? अठारह सौ चौंसठ, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ सत्तर। आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट जो कलकत्ता में स्थित है उसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी फ्रेंड? जल्दी से बताएंगे इसका सही जवाब क्या है। तो इस विद्यालय की स्थापना फ्रेंड उन्नीस अठारह सौ चौंसठ या एटीन सिक्सटी फोर में इसकी स्थापना की गई थी। तो ये था फ्रेंड आज का क्लास। आई होप आप लोगों ने क्लास में पार्टिसिपेट किया होगा और अपने अपने आंसर कमेंट किए होंगे। तो यह क्लास फ्रेंड आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है और जो भी साथी TGT, जी हाँ फ्रेंड, जो भी TGT कला के हस्तलिखित नोट्स चाहते हैं वह टेलीग्राम पर मैसेज करके, ठीक है, TGT कला के लिए जो हस्तलिखित नोट प्राप्त करना चाहते हैं वह हमारा टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करके उस पर फ्रेंड हमारे मैसेज कर सकते हैं, या उस पर मैसेज करके आपको नोट संबंधित सारी जानकारी ले सकते हैं। आपको इजीली आपके घर तक नोट जो है ऑफलाइन ऑनलाइन माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा और निश्चित तौर से फ्रेंड आपकी तैयारी को और भी बेहतर बनाएगा। और इसी प्रकार के निःशुल्क क्लास और नोट्स के लिए हमारे संस्था जुड़िएगा, हमारे टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करिएगा, उस पर ज्वाइन करिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.